Hello friend, welcome back to my YouTube channel has Riya fashion. तो आज मैंने ये एक angrakha ब्लाउज़ बनाया है और इसको आप आप as a blouse as a top दोनों तरीके से पहन सकते हैं। तो ये मैंने बनाया है और अगर आप लोगों को पसंद आए तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा जिससे कि मेरे आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन मिलती रहे टाइम पर आपको। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैंने ये एक फैब्रिक ले लिया है, एक इस तरीके का अस्तर ले लेना है और डेढ़ मीटर करीब फैब्रिक ले लेना है। तो ये मैंने फैब्रिक ले लिया और इसके बाद मैंने एक इस तरीके का एक चार्ट पेपर ले लिया है और ये ऑप्शनल है, अगर आप इसकी जगह पे न्यूज़पेपर लेना चाहें तो आप वो ले सकते हैं। और इसके बाद सबसे पहले मैंने साढ़े छः इंच का एक तीरा रखा है, ये साढ़े छः इंच तीरा का निशान लगाया है। इसके बाद मैं साढ़े छः इंच पे आर्म होल का निशान लगाऊंगी। ये भी आप अपने चेस्ट के अकॉर्डिंग बड़ा या छोटा कर सकते हैं। और इसके बाद मेरा चेस्ट जो था वो छत्तीस इंच था, छत्तीस का चौथाई भाग मैंने ले लिया है नौ इंच और प्लस उसमें टू इंच ऐड कर दिया है। और अब इसमें डेढ़ इंच का एक शेप देंगे, इस तरीके से डेढ़ इंच का एक मुझे शेप दे देना है आर्म होल का। तो ये मैंने डेढ़ इंच का एक शेप दे दिया है। और अब हम अपने ब्लाउज़ की लंबाई का नाप लगाएंगे। तो लंबाई मेरी तेरह इंच है और उसमें मैं एक इंच ऐड करूँगी तो चौदह इंच आ गया। तो चौदह इंच का एक हम निशान लगाएंगे यहाँ पे इस तरीके से और इस निशान को सीधा मिला देंगे, इस तरीके से सीधा मिला देना है। और अब हम जो मेरा आ, कमर का चौथाई भाग होगा वो वो लगाएंगे। तो ये मेरा सात इंच था और प्लस उसमें भी हम टू इंच ऐड करेंगे। तो इस तरीके से हमने ऐड कर दिया है और इस निशान को इस तरीके से मिला देंगे। तो अब हम इसकी cutting कर लेंगे। इस तरीके से मुझे इसकी cutting कर लेनी है। और ये मैंने छत्तीस इंच के अकॉर्डिंग कट किया है और आप अपने चेस्ट के अकॉर्डिंग इसको कट कर सकते हैं। और अब हम इसके सेंटर में एक सीधी लाइन ड्रॉ कर देंगे इस तरीके से। और अब हम इस तरीके से ढाई इंच का एक नीचे से निशान लगाएंगे और ढाई इंच का एक निशान हम यहाँ से लगा देंगे। और अब हम नेक का निशान लगाएंगे। तो उसके लिए मुझे तीन इंच लेना है, तीन इंच पे एक मार्क करना है और उस निशान को इस ढाई इंच वाले निशान से मिला देना है। इस तरीके से इसको आपस में मिला देना है। और अब हम इसकी cutting कर लेंगे। तो इस तरीके से इसको हम कट कर लेंगे। और जो भी मेरा एक्स्ट्रा चार्ट पेपर था उसको हमने अलग कर दिया है और इस तरीके से जहाँ से हमने निशान लगाया था इसको हम फोल्ड कर देंगे और अब हम अस्तर को खोल लेंगे। और अस्तर को इस तरीके से डबल करके मैंने रखा है और जिस तरफ़ मेरा बंद है उसी तरफ़ पे इस तरीके से फोल्ड करके हम अपना चार्ट पेपर जो था मेरा उसको रख देंगे और इसकी cutting कर लेंगे। और अभी मैंने नेक नहीं काटा है, इसको मैं अलग से काट के दिखाऊंगी। सबसे पहले मुझे इस तरीके से इस वाले अस्तर वाले फैब्रिक को कट कर लेना है। तो ये देखिए मैंने अस्तर वाले फैब्रिक को कट कर लिया है और अब हम इसका आपको गला काटना बताएंगे। तो उसके लिए मुझे बंद वाली तरफ से तीन इंच पे एक मार्क ड्रॉ करना है और अब इसकी लंबाई भी थ्री इंच रखनी है और इसकी चौड़ाई भी तीन इंच रखनी है इस तरीके से। और इसको एक बॉक्स में ड्रॉ कर लेना है और इसको राउंड शेप दे देना है इस तरीके से। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने राउंड शेप दे दिया है और अब हम इसको कट कर लेंगे। तो इस तरीके से मैंने अपना बैक वाला पार्ट जो था उसको कट कर लिया है और अब हम फ्रंट वाला पार्ट कट करेंगे। तो ये मेरा अस्तर थोड़ा सा कम पड़ रहा था तो उस जगह मैंने जॉइंट लगा लिया है और अब हम इसको कट कर देंगे। जैसा मैंने चार्ट पेपर पे काटा हुआ था इसी तरीके से हम इसको कट कर देंगे। तो ये देखिए मैंने कट कर लिया है और अब मेरे आगे और पीछे दोनों ही पार्ट कट हो चुके हैं अस्तर पे। तो अब हम इसको फैब्रिक पे भी कट कर लेंगे। तो इस तरीके से मैंने दो दो पार्ट में अपने फैब्रिक को डिवाइड करके रखा हुआ है और लंबाई से, और अब हम इसको भी इस तरीके से कट कर लेंगे। तो ये देखिए मैंने अपने आगे वाले पार्ट को कट कर लिया है और सेम इसी तरीके से हम पीछे वाले पार्ट को भी कट करेंगे। तो इस तरीके से हम पीछे वाले पार्ट को भी कट कर लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने पीछे वाले पार्ट को भी कट कर लिया है और अब हम अपनी फ्रिल के लिए कपड़ा कट करेंगे। तो ये देखिए मैंने दो पार्ट में कपड़े को रख लिया है। इस तरीके से मेरा डबल पार्ट में कपड़ा रखा हुआ है और अब हम जो मेरे फ्रिल की लेंथ है उसको आठ इंच रखूँगी और आप अपने अकॉर्डिंग उसको बड़ा छोटा कर सकते हैं। मैंने आठ इंच लिया है और अब हम निशान मैंने लगा दिए हैं और अब हम इसको कट कर देंगे। इस तरीके से मैंने कट कर दिया है। और फ्रिल की जो घेर है वो आप अपने अकॉर्डिंग बड़ा या छोटा कर सकते हैं, जैसा भी आप घेर पसंद करें उस हिसाब से रख सकते हैं। तो ये देखिए मैंने अब ये स्लीव्स के लिए फैब्रिक को रख लिया है। इसको मैंने चार पार्ट में डिवाइड करके रखा हुआ है और इसकी लेंथ मैं अठारह इंच रख रही हूँ।
और इस तरीके से जिस तरफ़ मेरे दो पार्ट खुले हैं और दो पार्ट बंद हैं, उस तरफ़ से मैंने तीन इंच पे एक निशान मार्क किया है और इस तरीके से शेप दे दिया है। और मेरी मोहरी जो है वो पाँच इंच है और उसमें मैं डेढ़ इंच प्लस करूँगी तो साढ़े छः इंच का निशान लगा के इस तरीके से मिला देना है। और अब हम इस तरीके से इसको कट कर देंगे। तो ये मेरी स्लीव्स कट हो चुकी हैं। इस तरीके से आप लोग देख सकते हैं, ये मेरी स्लीव्स जो हैं वो कट चुकी हैं। और अब हम अपना बैक वाला पार्ट जो था उसको बनाएँगे। तो ये मैंने पिन्स यहाँ पे लगा दी हैं और इस तरीके सबसे पहले हम गले में एक पैर की सिलाई लगा देंगे इस तरीके से। और अब हम इसमें छोटे छोटे से कट्स लगाएँगे और इसको पीछे की तरफ़ पलट देंगे। और अब हम इसमें एक चापा पे मशीन चला देंगे। यहाँ पे मुझे एक पाँव की मशीन लगानी है इस तरीके से। तो ये देखिए मैंने लगा ली है और अब हम अपने बैक वाले पार्ट को कच्चा कर लेंगे। इस तरीके से हमें बैक वाले पार्ट को कच्चा कर लेना है। तो ये देखिए, अब इसके बाद जो भी मेरा फैब्रिक एक्स्ट्रा होगा, उसको भी हम कट करके निकाल देंगे। तो ये मेरा बैक वाला पार्ट जो था वो रेडी हो चुका है और अब हम इसमें प्लेट्स डालेंगे। तो इस तरीके से हमें प्लेट्स डाल लेनी है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने दोनों प्लेट्स डाल ली हैं बैक वाले पार्ट पे। तो ये मेरा बैक वाला पार्ट रेडी हो रेडी हो चुका है और हम फ्रंट वाला पार्ट रेडी करेंगे। तो फ्रंट वाले पार्ट में मैंने सीधा साइड पे अस्तर जो था उसको रखा हुआ है, जो कि पलटने के बाद पीछे वाले पार्ट पे चला जाएगा। और इसका जो सबसे पहले हम नेक वाले पार्ट पे इस तरीके से मशीन चलाएँगे और सबसे नीचे की साइड पे एक हम रेडीमेड वाली डोरी लगा के सिल देंगे। ये भी एक ऑप्शनल है, अगर आप चाहें तो इसी फैब्रिक की डोरी बना के लगा सकते हैं, पर मैंने रेडीमेड वाली डोरी लगाई हुई है। तो इस तरीके से हम डोरी को लगा लेंगे। तो फ्रेंड्स ये देखिए मैंने अपनी डोरी अटैच कर ली है और अब हम इस पर भी छोटे छोटे से कट्स लगा देंगे। इस तरीके से छोटे छोटे से मुझे कट्स लगा देने हैं और इसको भी बैक वाले पार्ट में अस्तर को फोल्ड कर देना है इस तरीके से और इसके किनारे किनारे पे एक मशीन लगा देनी है इस तरीके से।
ये देखिए, इस तरीके से हमने मशीन चला दी है और अब हम अपने इस वाले पार्ट को कच्चा कर लेंगे। इस तरीके से अब हम इस वाले पार्ट को कच्चा कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, ये देखिए मेरा कच्चा हो चुका है और अब हम इसके बाद जो भी मेरा फैब्रिक एक्स्ट्रा होगा उसको भी हम कट कर देंगे। और इसी तरीके से हम दूसरा वाला पार्ट भी रेडी करेंगे, जैसे कि मैंने ये वाला पार्ट रेडी किया है, सेम इसी तरीके से हम अपना दूसरा वाला पार्ट भी रेडी कर लेंगे। तो ये देखिए मेरे दोनों पार्ट जो थे वो रेडी हो चुके हैं इस तरीके से। और अब हम इसकी जो मुड्ढे हैं, तीरा हैं जो, उनको आपस में अटैच करूँगी। बट उससे पहले हमें इस तरीके से बैक वाले पार्ट में नीचे के साइड डोरी अटैच कर लेनी है इस तरीके से। तो ये बैक वाले पार्ट में हमने नीचे डोरी अटैच कर ली है और अब हम इसके तीरा जॉइंट करेंगे। तो इस तरीके से गले से गले मिलाते मिलाते हुए और इस तरीके से मशीन चला देनी है और इसी तरीके से अपने दूसरे वाले पार्ट को भी अटैच कर लेना है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने अपनी तीरे को अटैच कर लिया है और अब हम फिटिंग की मशीन चलाएंगे। तो जो मेरा चेस्ट था उसका चौथाई भाग का निशान और जो मेरी हिप थी उसका चौथाई भाग जो था उसका निशान लगा के और यहाँ पे सिलाई लगा देंगे। इस तरीके से मुझे सिलाई लगा देनी है और इसी तरीके से हम दूसरे वाले पार्ट पे भी सिलाई लगा देंगे। इस तरीके से दूसरे वाले पार्ट पे भी हम मशीन चला देंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, ये मेरी फिटिंग हो चुकी है और ये मेरा इस टॉप के ऊपर वाले पार्ट का फाइनल लुक है और इसको इस तरीके से हम डोरियों को बांधेंगे इस तरीके से। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम इसमें अपनी फ्रिल अटैच करेंगे। तो उसके लिए जो मेरे किनारे का पार्ट है उसको हम सिल लेंगे इस तरीके से। जो मेरा किनारी है उसको हम इस तरीके से सिल लेंगे।
और अब हम इसमें प्लेट्स बनाना स्टार्ट करेंगे। तो ये जो मेरा आगे वाला पार्ट है, उसके किनारे पे हम फैब्रिक को रखते हुए इस तरीके से प्लेट्स डालेंगे। तो हमें इस तरीके से प्लेट्स डाल लेनी है और इस फैब्रिक को इस जगह पे अटैच कर देना है। इसी तरीके से हमें पूरी फ्रिल को इसमें अटैच कर लेना है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मेरी पूरी फ्रिल जो थी वो अटैच हो चुकी है और अब हम इसके ऊपर किनारे किनारे एक मशीन चलाएंगे। इस तरीके से हमें पूरे में मशीन चला लेनी है। I hope आप लोगों को मेरा आज का वीडियो पसंद आया होगा और पसंद आया हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा और बगल में जो बेल आइकन है उसको प्रेस कर लीजिएगा, जिससे कि मेरे आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आप लोगों को टाइम पे मिलती रहे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने ऊपर ऊपर किनारे किनारे से एक मशीन चला ली है और अब हम इस तरीके की एक पॉम्पम वाली जो लेस आती है उसको अटैच करेंगे। और अगर आपके पास ये नहीं है तो आप कोई भी लेस इसमें अटैच कर सकते हैं और अगर आप अटैच नहीं करना चाहते हैं तो इस वाले फैब्रिक को इसी तरीके से अंदर की तरफ फोल्ड कर सकते हैं। तो मैं इसमें ये पॉम्पम वाली लेस अटैच कर रही हूँ इस तरीके से। तो ये मैंने पूरी पॉम्पम वाली लेस जो थी उसको अटैच कर लिया है। और अब हम इस तरीके से स्लीव्स रेडी करेंगे। तो जो स्लीव्स की मोरी है उस मोरी को इस तरीके से हम किनारी बना लेंगे। तो इस तरीके से मुझे किनारी बना लेनी है, फोल्ड कर लेनी है किनारी को। तो ये देखिए मैंने अपनी किनारी को फोल्ड कर लिया है और अब हम इसको ऐसे फोल्ड करते हुए इसके सेंटर पार्ट में ऊपर की तरफ एक कट लगा देंगे इस तरीके से और इस जगह पे हम दो से तीन प्लेट्स डाल देंगे। और ये भी आप अपने अकॉर्डिंग जैसा भी आपके पास फैब्रिक हो उसी के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा प्लेट्स डाल सकते हैं। मैंने इसमें चार प्लेट्स डाल रखी हैं और इसी तरीके से हम अपनी दूसरी वाली स्लीव्स को भी रेडी करेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने अपनी दोनों स्लीव्स को रेडी कर लिया है और अब हम अपने इस वाली मोहरी को आपस में मिलाते हुए और इसकी हम फिटिंग की सिलाई लगा देंगे। तो इस तरीके से हम सिलाई लगाएंगे और अब हम इसको सीधा कर लेंगे और अपनी टॉप्स, टॉप से स्लीव्स को अटैच कर देंगे।
तो ये देखिए, और जो मेरी टॉप का जो बचा हुआ फैब्रिक था अंदर के साइड पे, जो मैंने लूजिंग के लिए छोड़ा था, टॉप वाले पार्ट को अंदर की तरफ़ रखेंगे और जो मेरी स्लीव्स का जो फैब्रिक बचा हुआ है उसको पीछे वाले पार्ट पे लाएँगे और यहाँ से सिलाई करना स्टार्ट कर देंगे। तो इस तरीके से मैं अपनी स्लीव्स को अटैच कर लेना है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, कुछ इस तरीके से हमें अटैच करनी है इसको। और जब मेरी ये आधी अटैच हो जाएगी तो हम मशीन को इस तरीके से निकाल लेंगे और इस तरीके से बैक साइड से अब हम इसकी मशीन चलाएँगे। तो ये देखिए मेरी जो स्लीव्स थी वो अटैच हो चुकी है और सेम इसी तरीके से हमें अपने आ, दूसरे वाले पार्ट में भी स्लीव्स को अटैच करना है। इसी तरीके से अपने दूसरे वाले पार्ट पे भी स्लीव्स को अटैच कर लेंगे। तो ये था मेरी टॉप का फाइनल लुक। I hope आप लोगों को मेरा आज का वीडियो पसंद आया होगा और पसंद आया हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और बगल में जो बेल आइकन है उसको प्रेस करिएगा जिससे कि मेरे आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलती रहे। और प्लीज़ कमेंट करके कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आप लोगों का मेरे ये टॉप का वीडियो और कैसा लगा। Thank for the watching my video. Thank you.